ये था वो रात को टायर जो फट गया था। वो भाई तारें देखो इसकी, वो भाई इतने बड़े एलॉय डलवा के ना गाड़ी की लुक ही पूरी चेंज हो चुकी है। ये वाला हमारा फ्री है, तो हवा का फ्लो जो है ना ये फ्रंट पे आ रहा है। और स्पार्क प्लग इसके हम चेंज कर देंगे। साथ के साथ सेंटर टॉर्क का सेंटर लॉक, ब्लूटूथ लगने के बाद आपको बताते हैं कि वो कैसा रिस्पॉन्स देता है। डीलर से ये गाड़ी बाय करी थी और मॉडल कौन सा है ये? तो आज हम इस पे नहीं जा रहे, आज हम जाएंगे इस पे। आज है हमारे पास ऑल्टो के टेन। तो गाड़ी में ना बैठते ही एक प्रॉब्लम हमें शो हो रही है और वो है कि इसका जो आर पी एम है ना अभी फ़िलहाल एक में है, बट इसकी वाइब्रेशंस ज़्यादा है। तो इसका अभी देखते हैं स्कैन करवा करके अगर कुछ सेटिंग करवानी हो। ये देखो, क्योंकि भाई गाड़ी ना फर्स्ट गियर डाला और एक बंद होगी। So hey guys, good morning and welcome back to Rambling Boundaries. तो आज जैसा कि आपने थंबनेल में चेक किया होगा, आज हम रिव्यू करने जा रहे हैं अपनी second hand Alto K ten का। आज है संडे का दिन और सुबह के बज रहे हैं दस। जैसा कि मैंने बताया ऑल्टो के टेन और जो सेकंड हैंड जब ये ली थी तो टायर वगैरह सारा कुछ इसके साथ ही था और मज़े की बात तो टायरों के साथ आ जाती है। तो वीडियो में एंड तक जरूर बने रहिए और आपको बताते हैं कि हमें गाड़ी के साथ क्या क्या प्रॉब्लम्स हुई थी और पूरा ओवरऑल आज इसका जितना भी काम है वो पूरा सेट कराएंगे। हमें ये गाड़ी कितने की पड़ी थी और इसके ऊपर हमने कितना स्पेंड किया है और करने जा रहे हैं। तो ये गाड़ी अभी फ़िलहाल चली है थर्टी सेवन थाउजेंड किलोमीटर और जिस टाइम ये ली थी ना वो उस टाइम थी ये पैंतीस हज़ार किलोमीटर, जैसा कि मामा बता रहे हैं पीछे से।
पैंतीस पैंतीस हजार।
तो थर्टी फाइव थाउजेंड पे हमने बाय करी थी और ये है दो हज़ार सोलह मॉडल।
मैंने डाला एक हफ्ते पहले डाला था इसमें हजार रुपये का तेल।
भाई एक हज़ार और अभी भी दो डंडे खड़े हुए हैं। मामा आप क्या बोल रहे थे?
मैं अपने लोकल एरिया में भी बहुत घूमा हूँ वहाँ पे, एक हफ्ते से डेली अप डाउन करता था ड्यूटी में।
और
उसके बाद भी अभी दो डंडे बचे हुए हैं।
भाई दो डंडे मतलब ये है कि हिमाचल से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस था दो सौ किलोमीटर और दो सौ किलोमीटर में भाई आपके पहाड़ भी इंक्लूडेड हैं। और
ज़्यादा स्पीड ज़्यादा हुई ना अस्सी नब्बे की, तो करके थोड़ा ज़्यादा तेल लग गया,
हाँ, और स्पीड भी मामा अस्सी नब्बे की स्पीड में आए। और हाँ, और रात को मजे की बात क्या है, टायर पंचर हो गया था।
टायर पंचर हो गया बीच रास्ते में। टायर की हालत बताएंगे अब कैसा है टायर।
इसमें देखना है कि टायर बढ़िया से डाल दो और अलॉय भी बताओ कोई बढ़िया से, और अलॉय कितने तक के पड़ेंगे।
योकोहामा डालो, लोहे पड़ जाएंगे पुराने रिम देंगे चौदह हजार रुपये के।
टायरों की हालत आप देख सकते हो, पूरे ख़त्म थे टायर। और अभी हम खड़े हुए यहाँ पे नीलकंठ टायर के पास।
हमारी फोटो लो यार।
हाँ हाँ भाई सबकी फ़ोटो आएगी। और ये है अपना नीलकंठ के ओनर। आई ट्वेंटी के अलॉय है ना, ओरिजिनल आई ट्वेंटी के।
ओरिजिनल
देखो भाई अभी तक स्टिकर भी नहीं उतरा है। कितने के पड़ेंगे अगर कोई चाहिए, किसी को चाहिए तो?
ये पड़ जाएंगे आपको बारह हजार रुपये के विद रिम।
अलॉय व्हील विद फिटिंग और साथ में रिम लेके आप।
अरे वाह,
कंपनी का अलॉय व्हील ये पैंतीस छत्तीस हज़ार रुपये का कंपनी में।
और ओरिजिनल है भाई, चारों के चारों पेयर आपको ओरिजिनल मिल रहे हैं
हाँ ये बार कोड भी इसमें ऐसे कैसे लगा।
भाई, बिल्कुल ठीक है। और क्या चाहिए भाई, एक स्क्रैच तक नहीं है इसमें।
बारह नंबर तेरह नंबर सभी गाड़ियों का अलॉय व्हील आल्टो, हाँ
ये ऑल्टो अपना सब में डल जाता है ये। और सेकेंड हैंड और नए टायर दोनों अवेलेबल रहते हैं यहाँ पे।
योकोहामा
और ये टोटल योकोहामा की रेंज है यहाँ पे। और भाई यहाँ पे ऑल टेरेन टायर भी हैं।
सेब के लिए यूज करते हैं ना लोग,
हाँ हाँ
रोड
जिनके टायर फट जाते हैं ओवरलोड में, हम
ठीक,
नहीं चलते पत्थर में, ये बर्फ में, ये सब काम आता बर्फ।
फटने की भी गारंटी देते हैं। टायर फट जाए हम वापस लेंगे, नया टायर देंगे। इस टायर को डालो आप, हमारी गारंटी है, जितना मर्जी वजन लोड कर लो इसमें। खास हिमाचली भाइयों के लिए मंगाते हैं, हिमाचल के जो भाई है ना, जो गाड़ी ना,
हाँ, क्योंकि वहाँ पे मैक्सिमम वहीं पे चलता है ये।
हाँ क्योंकि जो ओवर ओवरलोड कैंपर में लोड करते हैं ना सेब की पेटियाँ, एक्चुअली उनके कई बार टायर फट जाते हैं, यहाँ से ब्लास्ट हो जाते हैं, वो बहुत परेशान है इस चीज़ से।
हाँ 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 हाँ
हमने उसके लिए ये मंगवाया टायर, फटने का हम गारंटी देंगे, जितना मर्जी ओवरलोड करो आप।
ठीक है। तो ये भाई का भी चैनल है यहाँ पे, यस ब्लॉग्स करके, तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो। ये था वो रात को टायर जो फट गया था। ओ भाई तारें देखो इसकी।
ये यार चाइनीज टायर होता है, इम्पोर्टेड कह सकते हैं इसको हम।
हाँ ये तो स्लो पॉइजन है ये।
और ये मतलब ये स्लो पॉइजन होता है, और ये चलता भी स्लो, उसमें क्या कहते हैं बर्फ़ में अच्छा चलता है।
हाँ बाकी नहीं है ये।
हाँ विंटर में मतलब बहुत अच्छा चलता है, उसमें इसमें गर्म होके फट जाता है, नहीं तो ये गर्मियों में गर्मियों में बहुत कम चलता
और क्या भाई, आप देख सकते हो टायर की हालत। तो फिलहाल अभी एक ये वाला अलॉय रख के देख रहे हैं इस पर, और एक फ्रंट वाला। फ्रंट वाला आपको दिखाते हैं, फ्रंट वाला ये है। तो अभी देखते हैं कौन सा सेट बैठता है या फिर क्या रहता है इसका। और इसकी गारंटी वारंटी क्या होती है
है। कलर फेड की होती है पाँच साल की, कोई
और टूटने वगैरह की?
टूटने में एक्सीडेंटल की तो कोई भी नहीं देता।
कोई भी नहीं देता है ना। वो भाई इतने बड़े एलॉय डलवा के ना गाड़ी की लुक ही पूरी चेंज हो चुकी है। लो ना।
एक लेके आए इनके लिए
हाँ हाँ बिल्कुल भाई का तो बनता है।
ये क्या वीडियो बना रहे हो? हंसराज भैया का बनाना।
और अभी जो भाई ने एक टायर हमें दिया है ब्रिज स्टोन का, और इसका प्रोफाइल है एक सौ पचपन पैंसठ आर थर्टीन.
तेल कब डाल लिया था?
और मामा का जो पहले का टायर था उसका प्रोफाइल था, मैं आपको बताता हूँ, वो I think बारह बारह में था, बारह इंच का लॉय था, नहीं नहीं तेरह का था, एक सौ पचपन पैंसठ आर थर्टीन.
तेल की आ रही है तेल।
तो ये है इन दोनों की प्रोफाइल। तो मामा आपका थर्टीन ही तो था पहले भी। ये थे अपनी गाड़ी के टायर जो कि भाई पूरे के पूरे बेकार हो चुके थे। अभी एक टायर हम इसमें से स्टेपनी के लिए रखेंगे और ये डलने जा रहा है टायर नया।
फिटिंग का तरीका मैं आपको प्रॉपर बता दूंगा, कोई भी पंचर वाला भाई भी हो ना, उसके लिए भी ये जानकारी ज़रूरी है।
बिल्कुल
उनसे भी कई बार होता नहीं, वो हाथ खड़े कर देते हैं, भैया हमसे नहीं होगा, जिसे हमारा कस्टमर परेशान होता है, उसको वापस हमारे पास ही आना पड़ता है।
अब वही यहीं पे आना पड़ता है कि टायर डलवाओ।
हाँ तो मैं आपके सामने एक टायर फिट करके दिखाऊंगा आपको। इसके अंदर एक ये वॉल होता है, कई कस्टमरों से फिट नहीं होता टायर, ये वॉल इसका निकाल दो, ये टायर फिट कर दिया हमने।
ठीक,
और ये हमने क्या किया हुआ है, डायरेक्ट हवा भरते हैं हम यहाँ से, अलावा इसका डायरेक्ट हवा भरते हैं इसमें, नोजल निकाल दी, ये निकाल दी इसकी, और ये हाँ इसके बाद ये इधर लगा दिया ऐसे।
अच्छा डायरेक्ट आपने नोजल निकाल दी है इसकी। अच्छा इसके बाल भी निकाल दिया है, ठीक है।
और किसी पंचर वाले को भी ये दिक्कत नहीं आएगी।
ठीक है, क्योंकि पंचर वाले मैक्सिमम
पंचर वाले मैक्सिमम बेचारे क्या करते हैं, वो नोजल नहीं निकालते ना डायरेक्ट भरते हैं, उनसे फिट ही नहीं होता टायर, वो परेशान हो जाते हैं।
इसके लिए हवा प्रेशर ज़्यादा चाहिए होता है।
हाँ, एयर प्रेशर की बहुत ज़रूरत होती है।
भाई ग्यारह फोर्टी वन हो चुके हैं और अभी सिर्फ टायर डले हैं। अभी हम जा रहे हैं गाड़ी की ट्यूनिंग करवाने के लिए। अभी हमारे साथ जुड़ चुके हैं रोहित भाई। और एक्चुअली क्या था ना भाई, ये वाला हमारा फ्री है तो हवा का फ्लो जो है ना ये फ्रंट पे आ रहा है और इधर उधर घूम नहीं पा रहा है। और पता क्या हो रहा है, जो हम ट्यूनिंग की बात कर रहे थे कि गाड़ी में क्या है ना, वाइब्रेशंस ज़्यादा हो रही है। आर पी एम तो आपका नॉर्मल है, अभी एक पे ही है, बट जो है ना वाइब्रेशंस कर रही है गाड़ी। तो रोहित भाई क्या रहेगा वाइब्रेशन का इसका?
आप इसकी थ्रोटल बॉडी क्लीन करवाना इसकी।
थ्रोटल बॉडी क्लीन करवानी पड़ेगी तब जाके सेट आएगा, कि ऐसा तो नहीं है ट्यूनिंग करनी पड़ेगी सिस्टम लगा करके,
हाँ वो जो ट्यूनिंग करनी पड़ती है कंपनी के स्कैनर से करनी पड़ेगी, वो मारुति वालों के नहीं, वो बाहर नहीं होएगी।
वो आपके पास नहीं होता। अब ऐसे तो आपने तो गैजेट रखे हो सारा कुछ।
नहीं वो है, पर एक्चुअली क्या है, बंद करी हुई है ऑनलाइन कोडिंग उन्होंने, कैलिब्रेशन बंद कर रखी है एम जी पी वालों ने।
हाँ हाँ, अच्छा अच्छा, मारुति वालों ने एम जी पी क्या बोलते हैं उसको, ऑनलाइन जो होता है वो बंद कर दिया उन्होंने।
एम जी पी बस सिर्फ हाँ उन्होंने बंद करी हुई है। थ्रोटल की कैलिब्रेशन होती है। हाँ कैलिब्रेशन वो कंपनी के स्कैनर से ही होती है फिर वो।
अच्छा, वो बाहर बंद है।
हम्म
अच्छा, जैसे हमारी महिंद्रा की हो जाती है कहीं भी, तो मारुति वाले चालू हैं बहुत।
हाँ बहुत ज़्यादा
<laughs> ये इतना ज़्यादा,
भैया फ्लैप में दिक्कत है उधर वाले में ना, तो करके बेंड होगी तार वो,
और ये कचरा इतना ज़्यादा ऐसे ही रहता है ये।
मिट्टी तो आ ही जाती है जी।
हाँ, तो यहाँ से पूरा कंट्रोल रहता है। जैसे हम ये घुमा रहे हैं ना, तो इसके साथ लगी होती है ये वायर जो हम अभी लेकर के आए हैं, और इसकी और प्लस इसकी हमें कॉस्ट पड़ी है साढ़े तीन सौ रुपये ये वाला। और ये वाला ना हमारा जाम हो चुका है, करना मामा, ये आगे पीछे हो ही नहीं रहा।
ये वाला क्या टाइट है
और ये देखो भाई पूरा फ्रीली घूम रहा है। तो ये यहाँ पे लगता है, और उसके बाद जो है ना आपके कंट्रोल जो सारे हिलते हैं, जैसे ये हिल रहा है ना अभी, ये देखो पूरा प्रोसेस है ना, इसको क्लीन किया जा रहा है पेट्रोल के साथ, क्योंकि भाई ये ना इसकी हालत बहुत ख़राब थी और पूरा जाम लगा हुआ था, मिट्टी ही मिट्टी और बाल ही बाल फंसे हुए थे इस पर।
ले थोड़ी
तो भाई क्लीन करने के बाद हमारा जो है पोर्शन पूरा वाइट हो गया भाई, इसमें तो आंखें भी नहीं टिक रही, इतना साफ हो गया ना। हम लेकर के आए हैं, अब वायर थी ना ख़राब हो चुकी थी, वो गर्ग मोटर से लेके आए भाई, वो फिट ही नहीं हुई, वो उठा करके ऐसे सामान दे देते हैं। अभी शंकर कार एसी वाले से हम सामान लेकर के आए हैं, और ये है एम जी पी करके ओरिजिनल मारुति की वायर करके वो वहाँ पे हिल रहा है, ये देखो अब सेट है।
ये लो
एकदम
मैं मैं कह रहा दुनिया भर का फर्क पड़ गया यार।
भाई, ये रहता है और क्या।
जेनवन चीज जेनवन होती है भाई। वो तो मैंने भी ध्यान नहीं दिया, तुमने जो पकड़ा दी मैंने भी डाल दी। मैंने
एक मिनट एक मिनट, अभी
कचरा है बाकी
काट ही देना था ये।
देखना, अभी तो ऑन होएगी ये। ये देखो भाई कचरा, ओए होए होए होए, आंखों में कचरा आ गया भाई, इतना डस्ट निकली इसमें से अभी पूरा।
वो निकलनी थी, डस्ट है ही बहुत है उसके अंदर।
अब हुआ है सेट जा करके।
ये शुक्र करो ऐसे ही हो गया, वो नहीं खोलना पड़ जाता कहीं पर डैशबोर्ड।
हमारा जो ब्लूटूथ है वो वर्क नहीं कर रहा प्रॉपरली, जो एक्स्ट्रा ब्लूटूथ होता है भाई दिखाना। तो अभी भाई आए हैं समीर भाई, आपका नाम समीर ही है ना? तो ये क्या ना भाई, ये ब्लूटूथ था तो ये पेन ड्राइव वाली जगह लग जाता है और आपके फ़ोन के साथ ये जो है कनेक्ट हो जाता है। तो कनेक्ट होने के बाद ये सिस्टम जो है बंद हो रहा है, क्योंकि भाई इसकी सप्लाई शॉर्ट हो रखी है म्यूजिक सिस्टम की।
है। हम स्टीरियो को आपके ओपन करके पहले गाड़ी से रिमूव करेंगे, फिर स्टीरियो आपका ओपन होएगा।
तेरी छोटी होनी तेरे निकलना है पानी, तेरे निकलना है।
जो इसका सर्किट है, सर्किट के इसके ऑक्स मोड में इनबिल्ड ब्लूटूथ लग जाएगा।
अच्छा
ब्लूटूथ का नेम होएगा थ्री पॉइंट ज़ीरो।
ओके,
वो आपका रिज्यूम चलेगा फ़ोन से, जहां आप पाउज करते हो पाउज रहेगा और फॉरवर्ड करते हो फॉरवर्ड रहेगा।
मतलब साउंड क्वालिटी वैसी रहेगी जैसे।
हाँ, साउंड क्वालिटी जैसी इसकी है सेम वही रहेगी।
तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और आपको हम बताएंगे इसका खर्चा कितना आता है जो हम काम करवा रहे हैं ब्लूटूथ फिट कराने का। थ्रॉटल बॉडी इसका क्लीन होगा भाई, थोड़ा सा ना हिल गए हैं सवेरे से लेके अब तक। थ्रॉटल बॉडी हम लेकर क्लीनर लेकर के आए हैं और ये अभी यहाँ पे क्लीन होगा। सुरेश भाई सारा काम हैंडल कर रहे हैं। और स्पार्क प्लग इसके हम चेंज कर देंगे अभी फ़िलहाल, क्योंकि भाई ज़्यादा कॉस्टली थे नहीं, तो स्पार्क प्लग चेंज करने से होगा ना भाई इसका टॉर्क बढ़ जाएगा कि ना, एक तो एवरेज में फ़र्क पड़ जाएगा गाड़ी की और परफॉर्मेंस अच्छी आएगी गाड़ी में। अभी लो भाई हमारा जो स्पार्क प्लग है वो ही ख़राब था, जो तेल जाएगा वो अच्छे से बर्न नहीं होएगा।
देख रुकदा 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 बस रुकदा रुकदा।
मामू आपकी तो चांदी हो जाएगी, अब एवरेज और ज़्यादा आएगी। <laughs> अब और ज़्यादा देगी।
पहले भाई ये एवरेज दे के क्या अठाई अठाई देनी
<laughs> का बस।
ना हाँ नहीं गैस ही आई।
तो भाई ये था थ्रॉटल बॉडी जो कि हमने यहाँ पे क्लीन किया। सुरेश भाई इसमें क्या ज़्यादा प्रॉब्लम थी क्या?
हो गया अभी।
हो गया साफ। और फिलहाल अभी हमारा लगने जा रहा साथ में साथ साथ के साथ टॉर्क का सेंटर लॉक, और ये रहता है कुछ इसकी चाबी इस टाइप की। तो ये रहेगी हमारी फ्लिप की, और फ्लिप की के साथ आता है रिमोट। रिमोट कहाँ रिमोट कहाँ गया नॉर्मल?
नॉर्मल
तो ये रहा आपका नॉर्मल रिमोट जो कि इसके साथ रहता है। तो ये तो भाई घर पे ही रखा जाता है, मैक्सिमम यूज़ इसका रहता है। कौन दिए होंगे
एक बात सुन, इस चाबी और इस चाबी में अंतर है, यहाँ ये चेंज भी होगा।
मामा, ये पता क्या होगा, ये जो चाबी यहाँ पे आपने लगा के रखी है ना, इसकी होती है कोडिंग, तो वो कोडिंग इसके साथ मैच करके इस चाबी को सेम बना देंगे, ठीक है।
हाँ हाँ हम्म
ये चाबी आपकी स्पेयर होगी।
जो है इसमें इसमें कोडिंग चलेगी बस, ऐसी चाबी बन जाएगी ये वाली।
हाँ ये कोडिंग चलेगी ना, हाँ बस, तो ये कोडिंग इसके साथ बस सेम टू सेम, और ये आपकी स्पेयर होगी और इसमें आपकी चाबी कनेक्ट होगी। तो ये रहा। मामा पूछ रहे थे कि हमारा ये लॉक वगैरह सारे चेंज होंगे, तो भाई लॉक चेंज नहीं होते। और जो हमारा स्पीकर है भाई वो ब्लूटूथ लगने के लिए गया हुआ है, और इसमें ब्लूटूथ लगने के बाद आपको बताते हैं कि वो कैसा रिस्पॉन्स देता है। आ गया
देखो किस तरह टाइट है। हेलो हेलो
मामा, ये चेक करो। हम्म
सट्टे जो डिक्की है पीछे।
तो ये ख़राब हो चुका है भाई, इसको अभी जाएगा ये कबाड़ में। और ये गया भाई यहाँ पे लॉक था, ये टूट चुका था, पता नहीं टूटा कैसे था। और यहाँ का लॉक तो भाई गायब है, तो इसको हम करवा रहे हैं अभी फ़िलहाल प्लास्टिक वेल्डिंग भाई के पास। और ये प्लास्टिक वेल्डिंग कवर होने के बाद भाई इसको फिर से लगाया जाएगा।
जाना नहीं
नहीं, मेरे कहने का मतलब है कि रास्ते में कहीं दिक्कत ना हो। जैसे ये था, अब अंदर गाड़ी चला रहे हैं ना तो इतनी बेकार सी साउंड आ रही थी, वाइब्रेशन गड़गड़ गड़गड़ गड़, वो फिर फील अच्छा नहीं आता गाड़ी ड्राइव करते टाइम।
वाइब्रेशन।
तो ऐसा होना चाहिए कि गाड़ी साउंडलेस रहे साउंड। अब बस फाइनल रह गया इसका ट्यूनिंग का, जो कि शोरूम से ही होएगी, क्योंकि भाई ट्यूनिंग का क्या है ना, बाहर किसी को एक्सेस दिया नहीं जाता। पहले बहुत साउंड कर रहा था। तो यार अली भाई आपका ना कब से हम इंतजार कर रहे हैं।
बोलो हुक्म करो मालिक।
आज ये डिक्की ना बहुत साउंड कर रही है पीछे वाली हमारी।
इसकी।
हाँ तो सेट करो आप। मामू लो। अवतार भाई, सुरेश भाई कहाँ गए? आज आप फ्री खड़े हो, काम नहीं कर रहे?
मैं कमर में दर्द है,
क्या हो गया, सब ठीक है?
थोड़ी डिस्क में दिक्कत है।
ओहो, तभी आप हैवी सामान नहीं उठाते हैं ना अभी। चलो कोई ना, ध्यान रखो आप अपना। ये ये रहा हमारा, देखो भाई स्टैंप के साथ तो वारंटी है, बिल नहीं है ये। ये जो अभी सेंटर लॉक नहीं लगाया, ये उसका वारंटी कार्ड है, इसको संभाल के रखना।
गारंटी गारंटी कार्ड
वैसे ख़राब तो होते नहीं कभी। तो अभी देखते हैं फ़िलहाल, अभी हमारा जो है स्टीरियो का काम बचा हुआ है, तो स्टीरियो का काम सेट करवाते हैं और उसके बाद चलते हैं भाई रिव्यू की तरफ। फिर करते हैं फाइनल रिव्यू कि हमारा किस काम को करवाने में कितना खर्चा आया हुआ है। अब तो भाई चार बजने वाले हैं और अभी लगातार हम गाड़ी का काम करवा रहे हैं, तो टोटल गाड़ी का काम हमारा कंप्लीट हो चुका है। फाइनल रिव्यू देते हैं आपको थोड़ी देर में। पहले हम भाई ये ये करवा लेते हैं सेट, देखते हैं ब्लूटूथ का साउंड कैसा बनता है। क्या रहेगा जो एफ एम थ्री लिख के आया हुआ है?
नहीं, यहाँ ऑक्स लिखा आएगा, ऑक्स पे चलेगा।
अच्छा, ऑक्स लिख के आएगा, ठीक। अच्छा, ये ऑक्स पे चलेगा, वर्क करेगा क्योंकि ऑक्स के साथ कनेक्टेड है ये। ओके, स्टीरियो, और स्टीरियो में जो भाई ऑक्स की जगह वो फिट हो चुका है। और ये वर्क हम प्रॉपर आपको दिखाएंगे अपनी ए स्टार में, डिटेलिंग में जब हम इसको करवाएंगे। इसको बनाने में आधा घंटा लगा हमें। आ रहा है ना थ्री पॉइंट जीरो, ठीक है। धमक कम हो गया ना भाई। सारा काम निपटाने के बाद हम बैठे समीर भाई की दुकान में और यहाँ पे सेट हो रहा है हमारा वूफर, बेस ट्यूब है बेसिकली ये। तो भाई बेस ट्यूब ना बहुत बड़ी है, तो देख सकते हो भाई की कहाँ से कहाँ। तो भाई इसकी ना तारे ही गलत जोड़ दी थी और उसकी वजह से ना साउंड फट रहा है इसका। तो फाइनली भाई छः बज चुके हैं। एक्चुअली ये टाइम मेरा ऑफिस से छुट्टी होने का होता है और आज संडे का दिन है, तो भाई हाँ सीधा मामा, तो आज फिर से संडे भाई, एक संडे पूरा कवर किया हमने। आज गाड़ी पूरी रिपेयर करके लेकर के आए हम अभी। तो ओवरऑल गाड़ी का हर एक चीज़ अच्छी चली हुई है अभी। और फिलहाल आपको ओवरव्यू बताते हैं जो हमने आपको सवेरे कमिटमेंट करी थी कि भाई हम आपको पूरा रिव्यू बताएंगे गाड़ी का करके कि गाड़ी में हमें क्या क्या और कितने की गाड़ी की पड़ी थी और कितने का सारा टोटल सामान हमारा अभी पड़ा है हमें। सवेरे से लेकर के अब तक मामा को अच्छा खासा बुखार आया हुआ है भाई, और दवाइयाँ खा करके भाई अपनी तबीयत ज़रूरी नहीं है, गाड़ी की तबीयत पहले ज़रूरी है, <laughs> है ना।
हाँ,
खुद चाहे बीमार हो जाएं, खुद की तबीयत हमारी बिल्कुल सेट नहीं है भाई। सवेरे से पानी तक नहीं पिया यार, गाड़ी को ठीक करवाने के चक्कर में कभी यहाँ भाग रहे हैं कभी वहाँ भाग रहे हैं। ऐसा लग रहा था जैसे कि दूल्हा बारात में आया और उसको हम दुल्हन की विदाई कर रहे हैं। फाइनली हमारी गाड़ी जो है तैयार होकर के आ चुकी है। तो ये गाड़ी है हमारे मामा जी की। कितना खर्चा आ सकता है ऐसी गाड़ी लेने के बाद? पहले और सबसे बड़ा सवाल, ये आपने डीलर से ली थी या फिर इंडिविजुअल बाय करी थी किसी ओनर से?
डीलर से ली थी।
ओ, डीलर से ये गाड़ी बाय करी थी। और मॉडल कौन सा है ये?
मॉडल है सोलह,
और दो हज़ार सोलह मॉडल, डीलर से बाय की हुई गाड़ी। अब आते हैं हम रेट की तरफ, तो ये कितने की आपको पड़ी थी? दो हज़ार सोलह Alto K ten V X I model,
ये ली थी दो सत्तर।
दो लाख सत्तर हज़ार की गाड़ी मामा ने ली थी। और लेने के बाद कितनी आप इसको चला चुके हो?
अभी तो मैंने दो ही हज़ार चलाया इसको, पैंतीस हज़ार चली हुई थी ये, सैंतीस,
दो हज़ार चलाई है। अभी कितनी चली है ये? अच्छा, मतलब दो हज़ार चली है। तो ओवरऑल इसको लिए हुए कि टाइम कितना हो गया?
दो महीने हो गए मैक्सिमम।
दो महीने से आपने इसको कंटिन्यू गाड़ी को चलाया। और आपको क्या फील हो रहा है गाड़ी में, जैसे आपने प्रीवियस गाड़ियाँ यूज़ करी थी और इस गाड़ी को यूज़ कर रहे हो?
पहले थी मेरे पास आई टेन, उसमें प्रॉब्लम थी, मतलब वो थी तो दूसरी पावर स्टीयरिंग थी, लेकिन उसकी जो बैटरी थी वो ख़त्म हो गई थी।
मतलब ये था कि आप उस गाड़ी से सेटिस्फाइड नहीं थे।
हम्म
तो एक तो वो एवरेज नहीं देती थी, ठीक है, और उसका काम पे काम हुआ रहता था।
एवरेज नहीं देती थी।
वो भी आपने डीलर से बाय करी थी, मैं इन शॉर्ट डीलर से ही बाय करी थी, है ना।
नहीं, हाँ, डीलर से बाइक थी, पर
तो आप उससे भी सेटिस्फाइड नहीं थे। तो आपने जब सेकंड टाइम जो है सेकंड डीलर से ली तो आप सेटिस्फाइड हो अभी?
ये वाली गाड़ी ली। हाँ हाँ, अब ये सेटिस्फाइड हूँ मैं।
तो जैसा कि मामा जी ने अभी हमें बताया कि भाई जब ये गाड़ी बाय करी थी तो इसमें जो चाइनीज़ टायर डले थे, मामा को नहीं नॉलेज था कि जो चाइनीज़ टायर हमारी गाड़ी में डले हुए हैं।
तुम्हारे जाओ बस।
बाद में जब किसी टायर वाले के पास गए तो टायर वाले ने बताया कि भाई ये जो टायर हैं ये चाइनीज़ टायर हैं। और आपको एक और चीज़ बता देता हूँ मामा, कल शाम को जो आपके साथ हादसा हुआ है वो हाईवे में हुआ है, और हाईवे में आप इसको पहली बार लेकर के आए गाड़ी को, है ना।
हम्म, हाँ बिल्कुल। हम्म
तो आपके साथ हादसा हो गया और जो टायर था वो फट गया था, ठीक है।
हम्म
तो आपको उससे क्या फील, कहीं ना कहीं फील होता है कि आपने इतनी कॉस्टली गाड़ी बाय करी डीलर से, तो डीलर को किस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए था?
हाँ,
एटलीस्ट आपको टायर तो ठीक देता। तो इस चीज़ की आप कंप्लेंट करोगे उस डीलर से या क्या करोगे, क्या दिल में है?
कंप्लीट तो करना करना तो पड़ेगी कंप्लीट, क्योंकि कल परसों भी मैं उसके पास गया था, तो उसने बोला गाड़ी ठीक है बिल्कुल।
ठीक है,
मैंने उसको बोला मैं कि मैं चंडीगढ़ जा रहा हूँ, काम है मेरे को ऐसे। भाई हाँ ठीक है जा सकते हैं। अब जाके मैं बताऊंगा कि आपका एक टायर फट गया जाते जाते, चाइनीज टायर।
ठीक है, जो कि चाइनीज़ टायर था। आप ये पक्की बात बताना उसको कि
उसको ये भी बताऊंगा कि अब देख मैंने वहीं पे मेरे को चारों टायर टायर नए डलवाने पड़े, ये तो उसको बोलना ही पड़ेगा।
बिल्कुल जो जो गाड़ी में प्रॉब्लम थी।
हम्म
अच्छा एक और चीज़ है, आपको जब आपने गाड़ी डीलर से ली थी तो डीलर ने ये बोला होगा कि भाई आप गाड़ी को चाहे चांद में लेकर चले जाओ, चाहे कहीं भी लेकर चले जाओ, गाड़ी में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी।
हम्म
मैक्सिमम डीलर क्या होता है ना भाई, गाड़ी बेचने के लिए ये सब बातें जो है ना भाई गोल मोल करते रहते हैं और आपको जो चिकनी चुपड़ी बातों में फंसा लेते हैं, ठीक है। और अब देखो गाड़ी का ना धीरे धीरे काम जो है बाहर निकल के आ रहा है। जैसे कि आज जो इंजन माउंटिंग वाला है, अमन को ज़्यादा पता है, इंजन माउंट वाला जो काम था वो इसका आज हमने सेट करवाया, जो कि हमें कॉस्ट किया इक्कीस सौ रुपये। जिस टाइम हम आपने ये बाय करी थी तो आप मैकेनिक साथ लेके गए थे?
इंजन चेक करवाया था, इंजन बिल्कुल सही है।
अच्छा, आपने खाली लेते टाइम इंजन ही चेक किया और कोई बॉडी पार्ट?
हाँ, इंजन चैसी वगैरह सब कुछ चेक किया ना भाई, कहीं से गली तो नहीं है, सड़ी तो नहीं है।
चेस वगैरह नीचे पूरा कि कहीं कटिंग या वेल्डिंग तो नहीं है, पटी तो नहीं है, जंग तो नहीं लगा है, वो सब कुछ देखा।
हाँ, तो और आपने टायर देखे नहीं, आपने माउंट वगैरह देखे नहीं, आपने सॉकर सस्पेंशन चेक ही नहीं किया? नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता। आजकल क्या रहता है ना कि गाड़ी का जो मीटर है वो टेम्पर किया जाता है, यानी कि जो गाड़ी का मीटर है ना वो उसको पीछे किया जाता है। तो वो भी आजकल एक बहुत बड़ा इशू चला हुआ है। जैसे कि मैं एक चीज़ देख रहा था, जैसे कि आपका जो स्टीयरिंग है, जैसे ये वाला इसके कंट्रोल्स हैं, कंट्रोल्स तो क्या बोलूँगा मैं, जो हॉर्न है ये थोड़ा सा ज़्यादा घिसे हुए हैं, आपको मैं दिखा देता हूँ।
हम्म हम्म
इसके बटन्स जो हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा घिसे हुए हैं। तो आपको लगा नहीं कि एक बार मैं इसका रिकॉर्ड एजेंसी में चेक करवाऊँ? अभी तक आपने एजेंसी शोरूम गए ही नहीं हो।
<coughs> नहीं।
भाई हालत ख़राब है और फिर भी गाड़ी का काम जो है भाई करवा रहे हैं, क्योंकि भाई देखो दो लाख सत्तर हज़ार रुपये कोई छोटा अमाउंट नहीं है, बहुत बड़ा अमाउंट हो जाता है। जब कोई बंदा ना भाई पैसा अपने मेहनत की कमाई किसी चीज़ के ऊपर लगाता है ना, तो वो ये सोच के लगाता है कि भाई मुझे जो है एक्स्ट्रा पैसा और गाड़ी पे लगाना ना पड़े। तो फिलहाल मामा ने क्या देखा भाई, मामा ने देखा कि हमारा जो है डिस्ट्रिक्ट का नंबर मिल रहा है जो रजिस्टर्ड था एच पी थर्टी थ्री, तो डिस्ट्रिक्ट का नंबर मिल रहा है और कि कहीं पे इशू नहीं रहेगा गाड़ी का। फर्स्ट ओनर गाड़ी, मामा फर्स्ट ओनर गाड़ी थी ना ये, तो फर्स्ट ओनर गाड़ी थी और सेकंड ओनर मामा जी हुए, तो मामा जी ने इस बात का भी ध्यान रखा। और प्लस मामा जी को ये बोला गया डीलर के थ्रू कि भैया इस गाड़ी को जो है लेडीज़ ही चलाती हैं। और अब आ जाते हैं भाई आज के काम पे। इन शॉर्ट अब जल्दी से गाड़ी को निपटाते हैं क्योंकि भाई टाइम हो रहा है, अंधेरा हो रहा है और शाम के बजे हुए सिक्स नाइनटीन और मामा जी और अमन ने जाना है घर हिमाचल। तो यहाँ से हिमाचल का डिस्टेंस है दो सौ किलोमीटर और दो सौ किलोमीटर पहुंचने के लिए तकरीबन पाँच से छः घंटे लग जाते हैं। ये डलवाए हैं ब्रिज स्टोन के जो हमारे रियर वाले हैं, और इनका प्रोफाइल मैंने आपको सवेरे भी बताया था। अगर आपने वीडियो को स्किप कर दिया और आपको नहीं पता हो तो मैं आपको बता देता हूँ। जो इसका टायर साइज है one fifty five sixty five R thirteen. तो मामा ने ये टायर डलवाना इसलिए प्रेफर किया क्योंकि मामा को चाहिए अच्छी सर्विस, सॉरी अच्छी एवरेज, और अच्छी एवरेज के लिए भाई जो आपका शोरूम से जो है टायर प्रोफाइल आया होता है वो ही मामा ने जो है गाड़ी में डलवाना प्रेफर किया। और ये जो हमने भाई टायर डलवाए ये सेकेंड हैंड टायर हैं, बट इसमें भी एक ट्विस्ट है भाई, आप देख सकते हो अगर सेकंड हैंड टायर है तो इसकी गुड्डी जो है भाई अच्छी खासी है। और ये ऐसा नहीं है कि भाई ये जो गुड्डी है ना ये बना के की हुई है, ऐसा कुछ भी नहीं, ये बाहर से इंपोर्ट हुआ होता है ये टायर। और इसकी भाई इवन नीलकंठ टायर ने भाई हमें गारंटी दी है कि भाई हाँ अगर ये फट जाता है या कुछ भी हो जाता है तो भाई ये फ्री ऑफ कॉस्ट जो है रिप्लेस करेंगे। और इन चार टायरों की कॉस्ट जो भाई हमें फोर्टी एट हंड्रेड पड़ी है, जो कि भाई लाजमी सा है क्योंकि चार टायर है। और आप ये चेक कर सकते हो भाई अभी तक इनके कंडे तक लगे हुए हैं। और फ्रंट में भाई हमने इक्वल से टायर डलवाए और इसकी गुड्डी थोड़ी मोटी है क्योंकि भाई फ्रंट में क्या होता है ना, पहाड़ों पे चलना होता है तो गुड्डी थोड़ी सी अच्छी चाहिए होती है, इस टाइप की है। और ये हमें कॉस्ट किए हैं आज की डेट में फोर्टी एट हंड्रेड। और जो दूसरा एसी का काम है, एसी का काम करवाया हमने और इसमें एक तार डलिया। और आपने सवेरे देखा होगा भाई जो एसी में क्या दिक्कत थी कि कचरा इतना ज़्यादा था ना भाई, क्योंकि इतना ज़्यादा कचरा मैंने आज तक कहीं नहीं देखा गाड़ी में जितना कचरा इस गाड़ी से निकला है। और उसको सेट करने की कॉस्ट आई है नाइन हंड्रेड रुपीज़। ये सेंसर वगैरह नहीं डाले हैं तो ये कुछ ना कुछ अभी बोलती रहेगी। और स्टीरियो में डलवाया था हमने इसके ब्लूटूथ, और जिसकी कॉस्ट भी हमें नौ सौ रुपये आई है। और साढ़े तीन सौ रुपये का हमें जो कनेक्टर है, कनेक्टर भी ख़राब था, साढ़े नौ सौ रुपये साढ़े तीन सौ रुपये का कनेक्टर डला है। प्लस इसमें साढ़े चार सौ रुपये का ब्लूटूथ डला है। और जो हमारा पीछे डला है स्पीकर, स्पीकर में जो क्या था भाई उन्होंने लेबर चार्जेस लिए क्योंकि थोड़ा बहुत इसमें फॉल्ट आ गया था, तो वो फॉल्ट जो है ठीक हुआ है। तकरीबन दो सौ रुपये उन्होंने उसके लेबर चार्जेस ले लिए हैं। और अब आ जाते हैं हम अपना इंजन की तरफ भाई। तो इंजन गाड़ी का नो डाउट कि साफ़ सुथरा है, बट हाँ भाई अभी कह नहीं सकता कि गाड़ी अप्रॉक्स गाड़ी कितनी चली है, अभी इसकी हम डिटेल्स निकलवाएंगे और देखते हैं कि गाड़ी कितनी चली है। तो ये है जो इंजन माउंट बुश होता है ना भाई, ये पूरा डला है और इसकी कॉस्ट थी इक्कीस सौ रुपये। तो हाँ इसकी कॉस्ट थी इक्कीस सौ रुपये। और भाई यार एक चीज़ मुझे इस गाड़ी में ना कुछ आ, खटकी थी दिमाग में कि भाई ये जो इसका आ, आता है ना फिल्टर, ये वाला पोर्शन पूरा आ, इसका आ, क्या था ना भाई, इसके जो नक्के होते हैं ना वो टूट चुके थे। तो ये चीज़ मुझे थोड़ा सा एक घटक रही थी दिमाग में कि भाई यार ऐसे इसके नक्के कैसे टूट सकते हैं। अगर कोई मैकेनिक खोलेगा भी ना तो इसको अच्छे तरीके से खोलता है और अच्छे तरीके से लगा सकता है। इवन अमन खुद जानकार है, इसको खुद गाड़ियों का नॉलेज है, तो अमन से मैं पूछूंगा कि ये चीज़ कैसे खुल सकती है, ये कैसे ख़राब हो सकता है, कुछ आइडिया है?
वाइब्रेट हो जाती है, ठीक है ना, क्योंकि लूज पड़ जाए यहाँ से ना, थोड़ा लूज हो जाता है, मतलब वाइब्रेट होता है, और ये प्लास्टिक का होता है यहाँ से ना, तो टूट जाता है फिर ये।
हम्म जो कि इसका हालांकि एक टूट चुका है, ये जो यहाँ पे कनेक्टर लगा हुआ है ना, तो I think उन्होंने ध्यान नहीं रख दिया होगा पहले।
हम्म, हाँ।
तो अभी हमने जो है
हम्म और जैसे मतलब कई बार होता है कि खोलने में थोड़ी लापरवाही होती है ना, तब भी टूट जाता है ये।
हम्म वही है कि हम नौ सीखिए बंदों से अगर काम करवाते तो गाड़ी में कोई ना कोई प्रॉब्लम छूट जाती है।
हाँ। हाँ जी, हाँ जी।
और ये तो अभी फिलहाल हमने क्या किया भाई, इसको प्लास्टिक की वेल्डिंग करवा करके अपना भोलेनाथ जी निकाल दिए थे क्योंकि बाहर का व्यू आ नहीं रहा था, बाबा बालकनाथ जी। और अरे भाई साहब, अरे भाई साहब अभी ना, अभी तो अपनी अपनी चीज़ तो वही रह गई थी।
जो बोले है बैग
तो भाई अभी हमारा गूगल एडसेंस का पासकोड आ चुका है। अगर आपको पता नहीं है गूगल एडसेंस पासकोड क्या होता है तो मैं आपको बता देता हूँ। गूगल पास पासकोड एडसेंस रहता है कि भाई आपकी पेमेंट यूट्यूब से विड्रॉल लग जाता है। तो भाई ये हमारा आ चुका है, ये हमारा घर गया था तो वहाँ से मामा लेकर के आए हैं। अमन डाल दे इसको बैग में। सवेरे से जो है भाई कंटिन्यू काम करवा रहे हैं अपनी गाड़ी का। तो भाई इसलिए मैं ये एक्सपीरियंस जो है, जो अपनों का एक्सपीरियंस है भाई, जो रिलेटेड है सारे जितने भी, अगर आप भी हैं तो मैं आप तक ये एक्सपीरियंस लेकर के आता रहता हूँ कि भाई जब सेकंड हैंड गाड़ी लेते हैं ना तो क्या प्रॉब्लम्स आती है। अगर मैं ओवरऑल खर्चा लेकर के चलूँ ना अपनी गाड़ी का, आज का Alto K ten V X I का दो लाख सत्तर हज़ार की मामा जी को ये पड़ी है, और प्लस आज का खर्चा मैं इस पर ऐड ऑन करता हूँ तो इसका आज का खर्चा है चौदह हज़ार रुपये। क्योंकि भाई देखो रात को बारह बजे मामा जी की गाड़ी का टायर जो है फट गया था। जब टायर फटा ना तो इसका वो टायर भी खुल नहीं रहा था, तो वहाँ पे आधा घंटा वेट किया। आधा घंटा वेट करने के बाद वहाँ पे किसी लोकल से हेल्प ली, हेल्प लेने के बाद वो टायर चेंज हुआ। और अभी स्पेशल मामा गाड़ी का काम करवाने के लिए हिमाचल से मेरे पास यहाँ पे आए हुए हैं और गाड़ी का काम अभी पूरी तरह से डन करवा दिया है। अभी छोटा मोटा काम है तो वो बाद में इसका डन करवाएंगे। जो मेजर था टायरों का वो कंप्लीट हो चुका है। आगे आ, माउंट का, इंजन माउंट का, वो भी ओवरऑल गाड़ी का काम जो है अभी टिच हो चुका है। अगर आपको इसी टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस आगे भी चाहिए तो आप हमें चैन, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बेल का बटन दबा सकते हैं, तो हम आपके लिए ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोज़ जो है आगे लेकर के आते रहेंगे। इसी के साथ आज की वीडियो का यहीं पे एंड करते हैं और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching Rambling Boundaries. जय हिंद। जय हिंद।